गणित के सूत्रों और नियमों में बीजीय व्यंजकों का प्रयोग करना। आज हम सीखेंगे गणित के सूत्रों और नियमों, यानी formulas and rules of math में बीजीय व्यंजकों, यानी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस का प्रयोग कैसे करते हैं। हम अपने दैनिक जीवन में कई बार ऐसे प्रतिरूपों को देखते हैं जिनमें आकृतियों की पुनरावृत्ति होती है। आइए ऐसा ही एक उदाहरण देखें। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पहली आकृति एक झोपड़ी के रूप में है, जो कि माचिस की पाँच तीलियों से बनी है। इसमें चार तीलियाँ और जोड़ने पर हमें दो झोपड़ियाँ मिलती हैं। इसी प्रकार इसमें चार चार तीलियाँ और जोड़ने पर एक जैसी झोपड़ियों का प्रतिरूप तैयार हो जाता है। यहाँ पर पहली झोपड़ी में पाँच, दूसरी में नौ, तीसरी में तेरह और चौथी में सत्रह तीलियाँ हैं। अगर हम यहाँ तीलियों की संख्या को एक पद माने तो पहला पद होगा पाँच, दूसरा पद होगा नौ, तीसरा पद होगा तेरह और चौथा पद होगा सत्रह। यहाँ पर हम पाँच को एक जमा चार गुना एक, नौ को एक जमा चार गुना दो, तेरह को एक जमा चार गुना तीन और सत्रह को एक जमा चार गुना चार की तरह भी दर्शा सकते हैं। इसी प्रकार nवां पद होगा एक जमा चार गुना एन। इस प्रकार यदि हमें एन झोपड़ियाँ बनाने के लिए तीलियों की कुल संख्या ज्ञात करनी हो तो नियम होगा एक जमा चार एन। यहाँ एन कुल आकृतियों की संख्या को दर्शाता है, जो एक झोपड़ी के रूप में है। अतः हमें एन झोपड़ियाँ बनाने के लिए कुल तीलियों की संख्या का पता लगाना हो तो हम इस व्यंजक में एन का मान रखकर पता लगा सकते हैं। तो बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि 10 झोपड़ियाँ बनाने में कुल कितनी तीलियों की आवश्यकता होगी? आइए n का मान 10 लेकर देखते हैं। तो सूत्र नियम में n का मान रखने पर हम पाएँगे बराबर एक जमा चार गुना दस बराबर एक जमा चालीस बराबर इकतालीस। अतः दस झोपड़ियाँ बनाने में कुल इकतालीस तीलियों की आवश्यकता होगी। आइए अब ज्यामितीय आकृतियों में बीजीय व्यंजकों के उपयोग के बारे में जानें। बच्चों, इस आकृति को देखिए। क्या आप बता सकते हैं कि यह कौन सी आकृति है और इसके बारे में आप क्या जानते हैं? जी हाँ, यह एक वर्ग है।
हम जानते हैं कि वर्ग की सभी भुजाएँ बराबर होती हैं। चलिए इस वर्ग की भुजा को L से दर्शाते हैं, जिसका मान यहाँ 6 सेंटीमीटर है। क्या आप इसका परिमाप और क्षेत्रफल पता कर सकते हैं? आइए साथ मिलकर पता करें। वर्ग का परिमाप उसकी सभी भुजाओं की लंबाई के योग के बराबर होता है। तो हम कह सकते हैं कि इस वर्ग का परिमाप होगा L जमा L जमा L जमा L बराबर 6 सेंटीमीटर जमा 6 सेंटीमीटर जमा 6 सेंटीमीटर जमा 6 सेंटीमीटर बराबर 24 सेंटीमीटर। इसे हम अलग तरीके से भी दर्शा सकते हैं, जिसमें वर्ग की भुजा को चार से गुणा करते हैं, अर्थात वर्ग का परिमाप होगा चार गुना L बराबर चार गुना छह सेंटीमीटर बराबर 24 सेंटीमीटर। सामान्यतः हम P से वर्ग के परिमाप को दर्शाते हैं तो हम कह सकते हैं कि P बराबर चार गुना L। इस सूत्र की सहायता से आप एक वर्ग का परिमाप ज्ञात कर सकते हैं। आइए अब इस वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं। वर्ग का क्षेत्रफल उसकी भुजा के वर्ग के बराबर होता है, अतः इस वर्ग का क्षेत्रफल होगा L की घात दो बराबर L गुना L बराबर 6 सेंटीमीटर गुना 6 सेंटीमीटर बराबर 36 सेंटीमीटर वर्ग। तो इस वर्ग का क्षेत्रफल है 36 सेंटीमीटर वर्ग। यहाँ वर्ग के क्षेत्रफल को A से दर्शाएँ तो A बराबर L की घात दो होगा। इस सूत्र की सहायता से आप एक वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं। तो बच्चों, अब आप किसी भी वर्ग का परिमाप और क्षेत्रफल इन सूत्रों द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। इस प्रकार हम गणित के सूत्रों और नियमों में बीजीय व्यंजकों के उपयोग से आयत, त्रिभुज, पंचभुज आदि आकृतियों के क्षेत्रफल और परिमाप ज्ञात कर सकते हैं। आज हमने सीखा गणित के सूत्रों और नियमों में बीजीय व्यंजकों का प्रयोग कैसे करते हैं। आशा है कि आपको यह अच्छे से समझ आया होगा। अगले वीडियो में हम कुछ उदाहरणों की मदद से इन्हें और अच्छे से समझेंगे। धन्यवाद।